हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel anoop study में। देखिए, पिछले वीडियो में हम लोगों ने अध्याय चार के कुछ न्यूमेरिकल्स हल किए थे। अब इस वीडियो में उसके आगे के न्यूमेरिकल्स हल करेंगे। तो देखिए, आज का पहला क्वेश्चन है तेरहवां। मैं उस क्वेश्चन को पढ़ रहा हूँ, सुनिए सब लोग। देखिए क्वेश्चन क्या है, किसी गतिशील पिंड का वेग आधा करने से उसका संवेग हो जाता है। संवेग है, ठीक है। यदि कोई पिंड है, देखिए संवेग किसे कहते हैं, तो संवेग क्या होता है, इसे किससे दिखाते हैं, पी से। तो संवेग क्या होता है, किसी वस्तु के द्रव्यमान और उसके वेग के गुणनफल को ही क्या बोलते हैं हम लोग, संवेग बोलते हैं। इतना क्लियर है। तो कह रहा है क्वेश्चन में, तेरहवां क्वेश्चन में, कि यदि किसी पिंड के वेग को यानी v को आधा कर दिया जाए तो उसका इस संवेग पे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए यहाँ से देखने पे ये दिख रहा है कि जो संवेग होता है उस वस्तु के द्रव्यमान और उसके वेग पे निर्भर करता है। यदि द्रव्यमान बढ़ेगा तो उसका संवेग भी बढ़ेगा, यदि वेग बढ़ेगा, यदि वेग बढ़ेगा तो इसका संवेग भी क्या होगा, बढ़ेगा। यदि वेग घटेगा तो इसका संवेग घटेगा। तो यदि वेग को हम लोग आधा कर रहे हैं, यानी इसको हम लोग आधा कर रहे हैं, तो ये तो मल्टीप्लाई में होगा, यानी एम वी अपान टू होगा, यानी इसका संवेग भी क्या हो जा रहा है, आधा हो जा रहा है। क्या हो जा रहा है, आधा हो जा रहा है। तो इसका तात्पर्य है कि यदि किसी वस्तु के पिंड को, पिंड के वेग को आधा करेंगे तो उसका संवेग भी क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। यदि एक बटा चार भाग करेंगे उसके वेग को तो उसका जो संवेग होगा वो भी कितना हो जाएगा, एक बटा चार होगा। यदि उसके वेग को दोगुना कर रहे हैं तो उसका संवेग भी क्या हो जाएगा, दोगुना हो जाएगा। इतना क्लियर हुआ सबको? तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है तेरहवां का? ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ए। ऑप्शन नंबर ए क्या है तेरहवां का, सही है। क्या है वो भी, जो संवेग है वो भी क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। इतना क्लियर है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या है, चौदहवां। देखिए क्या कह रहा है, दस ग्राम द्रव्यमान की एक गोली 400 मीटर पर सेकेंड के वेग से चलती हुई 900 ग्राम, 900 ग्राम द्रव्यमान के मुक्त रूप से लटके लकड़ी के ब्लॉक में धंस जाती है। ब्लॉक द्वारा प्राप्त वेग ज्ञात कीजिए। देखिए इसको समझिए, ये समय संरक्षण पे है, ठीक ना, क्योंकि जब भी टकराने की बात आती है तो वहां पे कौन सा नियम आता है, समय संरक्षण का। तो देखिए एक कोई गोली है, इसका द्रव्यमान दिया है कितना, कितना दिया है? 10 ग्राम। कितना है? 10 ग्राम। और ये किस वेग से चल रही है? तो 400 मीटर पर सेकेंड के वेग से चल रही है। 400 मीटर पर सेकेंड के वेग से चल रही है। फिर क्या कह रहा है कि 900 ग्राम द्रव्यमान के मुक्त रूप, मुक्त रूप से लट, लटके लकड़ी के ब्लॉक में धंस जाती है। और यहाँ पे कोई लकड़ी का एक सिलेंडर टाइप का, जैसे मान लीजिए कोई एक वस्तु है लकड़ी का। अब ये क्या करता है गोली कि ये इतने वेग से गति करते हुए और ये रुका हुआ है विरामावस्था में, और इसका द्रव्यमान कितना दिया है? 900 ग्राम। कितना दिया है? 900 ग्राम। और इसमें जाके गोली क्या हो जा रही है, ये गोली इसमें जाके क्या हो जा रही है? धंस जा रही है। इसमें क्या हो जा रही है? धंस जा रही है। कौन? गोली। तो धंस जा रही है, इसका मतलब इससे जाके जुड़ जा रही है। तब इन सबका लकड़ी और गोली का द्रव्यमान भी निकालेंगे तो कितना हो जाएगा? 900 प्लस 10 बराबर 910 ग्राम। ये टोटल पूरे वस्तु का द्रव्यमान हो जाएगा, ठीक है। तो वहीं देखिए कह रहा है, देखिए क्या कह रहा है इसमें, तब धस जाती है तो ब्लॉक द्वारा प्राप्त वेग ज्ञात क्या ज्ञात कीजिए क्या होगा। जब ये लकड़ी ये गोली से जाके इसमें टकराएगी 400 मीटर पर सेकंड के वेग से, तो ये भी कुछ वेग से क्या होगा, आगे MOTION करेगा। तो उसी के बारे में पूछ रहा है। देखिए जब संवेग संरक्षण का नियम पढ़ेंगे तो उसमें तीन कंडीशन आई थी कि यदि वस्तु टकराने के पास पश्चात संयुक्त होकर एक हो जाए तो उसका और उसका उभयनिष्ठ वेग भी हो जाए तब क्या होता है, उसके लिए भी फार्मूला निकाले थे। यदि वस्तु टकराने से पहले एक दूसरे के विपरीत हों और उनका वेग एक समान वेग से हो तो उसके लिए भी फार्मूला निकाला गया था, ठीक है। तो इस पे इस, इस सवाल को भी उसी कंडीशन में भी होगी और इसके इस और ऐसे कंडीशन में पिछले सवालों को हल भी कर लिए हम लोग। तो आइए इसको हल करते हैं। तो देखिए एक ये वस्तु है और एक ये वस्तु है, ठीक है। तो यानी इसका द्रव्यमान दिया है एम वन बराबर कितना दिया है 10 ग्राम, एम टू बराबर दिया है कितना 900 ग्राम। अब देखिए टकराने से पहले का वेग यू दिखाते हैं उसको किससे, यू से। तो you one कितना है 400 मीटर पर सेकेंड और you to कितना है वो तो विरामावस्था में यानी 0 मीटर पर सेकेंड। अब देखिए टकराने के बाद क्या हो जा रहा है कि ये संयुक्त हो जा रहे हैं, तो संयुक्त हो जाएँगे तो उनका द्रव्यमान यानी ये टकराने के बाद का है, ठीक है, टकराने के बाद टकराने के बाद द्रव्यमान m जो होगा किसके बराबर हो जाएगा, m one plus M two के, और वो कितना हो जाएगा, एम वन कितना है दस और एम टू कितना है नौ सौ, यानी कितना हो जाएगा नौ सौ दस ग्राम। और टकराने के बाद का ही क्या पूछ रहा है, टकराने के बाद का ही क्या पूछ रहा है, उसका वेग पूछ रहा है, वेग। इसी को हम लोग को क्या करना है, निकालना है। क्या करना है, निकालना है। तो देखिए फार्मूला क्या होता है समय संरक्षण के नियम से कि टकराने से पहले का संवेग ये यू है, ठीक है, जो है संवेग, कुल संवेग टकराने के बाद, टकराने के बाद क्या हो जा रहा है, द्रव्यमान m हो जा रहा है। टकराने के बाद के संवेग और भी इस वेग क्या हो जा रहा है, v हो जा रहा है, कि क्या होता है, बराबर होता है। ये फार्मूला पिछले सवालों में यूज किए होंगे, देखे, यूज किया गया होगा, देखे होंगे आप लोग, ठीक है। तो यही होता है, इसी फार्मूले पर हम लोग सारे वैल्यू रख के और v का मान हम लोग क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। इतना क्लियर है। तो चलिए निकालते हैं, उसको मिटा दे रहे हैं, इस फिगर को मिटा दे रहे हैं, यहीं पे इस सवाल को क्या करें, हल करें, ठीक है। तो उसको मिटा कर अभी हल कर रहे हैं। इतना हो गया। तो चलिए इसको आगे हल करते हैं। इन सारे, इस फार्मूले में इन सारे वैल्यू को क्या करते हैं, पुट करते हैं। तो देखिए क्या होगा, देखिए एम वन का मान कितना दिया है दस इंटू you one का मान कितना दिया है चार सौ प्लस एम टू का मान कितना दिया है नौ सौ इंटू you to का मान कितना दिया है जीरो, यही बराबर होगा किसके, एम भी के। तो एम का मान कितना दिया है, दोनों को ऐड किए हैं तो कितना हुआ है नाइन टेन, और भी को क्या करना है हम लोग को ज्ञात करना है। तो इसका तो जीरो हो जाएगा, इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा चार हजार इक्वल टू, इतना क्लियर है, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो भी बराबर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा चार सौ अपान नाइन वन। अब इसमें डिवाइड करिए, डिवाइड करेंगे कि कितनी बार जाएगा, ऊपर करेंगे, देखिए चार सौ में डिवाइड करें नाइन्टी वन से, तो कितनी बार जाएगा, चार बार। देखिए चार एकम चार, चार नवा छत्तीस, अगर पांच बार ले जाते तो पाँच नवा पैंतालीस, अधिक हो जाता ना। चलिए घटाइए इसको, यहाँ पे कितना हो जाएगा छः, यहाँ पे तीन, ये कैंसिल हो जाएगा। फिर दशमलव बढ़ाएंगे, एक जीरो बढ़ेगा। अब देखिए कितनी बार जाएगा, तीन बार, चार बार में ले जाएंगे तो चार तो अधिक हो जाता है इससे ना। फिर तीन बार ले जाइए, कितना होगा तीन, तीन नवा सत्ताईस, यहाँ पे होगा सात, यहाँ पे कितना आएगा पाँच, तो पंद्रह में से सात जाओ, आठ सात पंद्रह, ये कैंसिल आउट होगा। फिर एक जीरो बढ़ेगा। अब कितनी बार भाग जाएगी, अब कितनी बार भाग जाएगी, आठ बार, आठ नौ बहत्तर, नौ बार जाएँगे तो नौ बार ले जाइए, नौ एकम नौ, नौ इक्यासी, यहाँ से ले जाएँगे। देखिए दस, यहाँ से घटाएँगे इसको, इधर घटा दे रहे हैं तो एक होगा, यहाँ पे पाँच होगा, ये कैंसिल आउट होगा। ऐसी बढ़ती जाएगी तो दशमलव के बाद दो या तीन या एक स्थान तक ही क्या लिया जाता है हम लोग का आंसर, तो कितना आ जाएगा 4.39 मीटर पर सेकेंड। जो ब्लॉक होगा वो गोली के धंसने के बाद तीन चार दशमलव तीन नौ मीटर पर सेकेंड के वेग से क्या करेगा, गति करेगा। तो देखिए कौन सा आंसर सही है, मिलाइए कौन सा सही आंसर, ऑप्शन नंबर सी। जो ऑप्शन नंबर सी है वही क्या है हम लोग का करेक्ट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। तो सबको समझ में आया? ये सब समय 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 संरक्षण के नियम पे है कि यदि कोई वस्तु किसी वेग से चलती हुई किसी दूसरी वस्तु से जिसका वेग कुछ भी हो, शून्य हो, विरामा में हो या किसी वेग से भी हो, चल रही हो, तो उससे टकराए, तो जो टकराने से पहले का संवेग होगा वो टकराने के बाद के समय के योग के बराबर होता है। यानी कुल संवेग, टकराने के पहले का कुल संवेग और टकराने के बाद का कुल संवेग आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। इन सारी वैल्यू को इसमें पुट करके जिस वैल्यू का मान पूछा है उसका वैल्यू निकाल दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो जो ऑप्शन नंबर सी है वो क्या है, सही है, करेक्ट है। इसको नोट करना है, नोट कर लीजिए। फिर पढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो चलिए देखते हैं पंद्रहवां सवाल। देखिए क्या कह रहा है ये, पढ़ रहा हूं मैं। 25 किलोग्राम का बम का गोला जो कि 10 मीटर पर सेकेंड के वेग से गतिमान है। ध्यान से सुनिएगा, 25 किलोग्राम का बम का एक गोला है जो 10 मीटर पर सेकेंड के वेग से गतिमान है, अचानक फटकर दो टुकड़ों में टूट जाता है। भाई बम है तो फटेगा ही, तो फटने के बाद दो टुकड़ों में क्या हो जा रहा है, विभक्त हो जा रहा है। जिनके दरमियान जो टुकड़े बट रहे हैं उनके दरमियान बता रहा है कि एक का 15 किलोग्राम है और एक 10 किलोग्राम का है। यदि बड़े टुकड़े का वेग शून्य हो तो छोटे टुकड़े का वेग क्या होगा। देखिए आप लोग पीछे क्लास में पढ़े होंगे, पिछली वीडियो में एक सवाल ऐसा ही आया था, ठीक है। वो सवाल कौन सा था अभी बता दे रहे हैं, 12 नंबर। जो 12 नंबर का सवाल है वो सेम वैसे ही ये सवाल है 15 नंबर, ठीक है। तो मैं हिंट्स कर दूंगा तो आप लोग कर लेंगे, ठीक है। इस वीडियो में मैं बस इसका हिंट्स कर दे रहा हूँ, जिन लोग को आया वो ठीक है, जिनको ना आया कमेंट करिएगा, फिर अगले वीडियो में उसके इस सवाल को बता दिया जाएगा, ठीक है। देखिए एकदम सेम सवाल, सेम सवाल है, 12 जैसा है वैसे ही ये क्या है 15 सवाल है। तो मैं हिंट्स कर दे रहा हूँ कैसे कैसे हल करना है, उसके बाद से आप लोग हल करिएगा। अगर हल जिससे नहीं होगा वो कमेंट करिएगा, उस अगले वीडियो में इस सवाल को क्या किया जाएगा बता दिया जाएगा। तो आइए समझ लीजिए कैसे करना है। देखिए दिया है एक 25 किलोग्राम का बम का गोला है, द्रव्यमान दिया है, ये भी संवेग संरक्षण के नियम पे है, ठीक है। दिया है कितना, m बराबर दिया है कितना, 25 किलोग्राम। देखिए टक्कर से पहले का एक ही वस्तु के बारे में जिक्र किया है, वो भी क्या है, बम जो एक वस्तु है। अब ये नहीं जिक्र किया कि ये जाके किसी से टकरा रहा है या कोई किसी से, ये अपने आप फट जा रहा है, यानी एक वस्तु के बारे में कर रहा है तो सिर्फ एम ले रहे हैं, ठीक है। और ये कितने वेग से चल रहा है, टकराने से पहले का वेग है ना यू, वो कितने वेग से चल रहा है, 10 मीटर पर सेकेंड के वेग से चल रहा है। ये कुछ दूर जाने के बाद क्या हो जा रहा है, दो टुकड़ों में विभक्त हो जा रहा है, ठीक है, दो टुकड़ों में विभक्त हो जा रहा है, जिस जिनके जिनमें से प्रत्येक का द्रव्यमान, यानी टुकड़े को विभक्त होने के बाद ये दोनों टुकड़ों का द्रव्यमान दिया है, यानी एम वन बराबर दिया है कितना, 15 किलोग्राम, और एम टू बराबर दिया है कितना, 10 किलोग्राम। यानी ये जो बड़ा वाला है ये 15 किलोग्राम का है और ये छोटा वाला 10 किलोग्राम का, और ये सिंगल कितना था, 25 किलोग्राम का, ठीक। अब कह रहा है कि यदि बड़ा पिंड, ये जो बम का जो बड़ा वाला टुकड़ा है, ये किस वेग से गति कर रहा है, शून्य वेग से। किस वेग से, शून्य वेग से, यानी टकराने के बाद का है, यानी जो दिया है we one जो दिया है वो कितना दिया है, शून्य मीटर पर सेकेंड। तो कह रहा है कि जो छोटा टुकड़ा है वो किस वेग से गति करेगा, यानी we to का मान क्या कर रहा है, पूछ रहा है। तो फार्मूला कौन सा लगाए गए, लगाएंगे, एम यू, यानी टक्कर से पहले का संवेग बराबर होता है किसके नियमानुसार, संवेग संरक्षण के नियमानुसार, किसके, टक्कर के बाद के कुल संवेग के। तो टक्कर के बाद के कुल संवेग कितने हो जाएंगे, M one V one plus M two V two, ठीक। ये वैल्यू भी दी है, ये वैल्यू भी दी है, ये वैल्यू भी दी है, इस वैल्यू का भी मान पता है, इस वैल्यू का भी मान पता है, ये वैल्यू पूछ रही है। पिछले बारह, बारहवीं सवाल में, यानी बारह वाले सवाल में इसी टाइप का एकदम सवाल किए हैं। इस फार्मूले में पे, फार्मूले पे सारे वैल्यू को रखिएगा और we to का मान निकाल लीजिएगा, ठीक है। जिससे न निकल में आए, निकले वो कमेंट करिएगा, फिर अगले वीडियो में हम लोग उससे क्या करेंगे, बता देंगे, ठीक है। क्योंकि सेम सवाल है, हम लोग को ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप लोग के पास ज़्यादा समय भी नहीं है। तो इसको जल्दी से करके जिसको नहीं होगा वो कमेंट करिएगा, जिसको हो जाए अच्छी बात है, ठीक है। तो नोट कर लीजिए इतना, सिर्फ we to का मान निकालना है, सारे वैल्यू दी हैं सबका रख कर और अच्छे से मल्टीप्लाई और जो पक्षांतर इधर उधर करते हैं सब अच्छे से करिएगा, आप लोग का आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हल करिए आप लोग, तब तक हम लोग अगला सवाल देखते हैं। तो चलिए सोलहवां सवाल देखते हैं। इसके अगला सवाल क्या है, पंद्रह के बाद क्या है, सोलहवां सवाल देखते हैं।
देखिए सवाल क्या है, डेढ़ सौ किलोग्राम की एक तोप से एक दशमलव पाँच यानी डेढ़ किलोग्राम का एक गोला दागा जाता है जो 60 मीटर पर सेकेंड के वेग से निकलता है। तोप के पीछे हटने का वेग होगा, तोप के पीछे के पीछे हटने का वेग होगा। देखिए क्या क्या इसमें दिया है। पहले जो एक तोप है, मान लीजिए तोप कैसे होता है, ये क्या एक तोप है जिसका द्रव्यमान दिया है, इसका द्रव्यमान दिया है कितना, इसका द्रव्यमान कितना दिया है, डेढ़ सौ किलोग्राम, डेढ़ सौ किलोग्राम। और इससे तोप से एक गोला छोड़ा जा रहा है, एक गोला छोड़ा जा रहा है जिसका द्रव्यमान कितना दिया है, डेढ़ किलोग्राम, डेढ़ किलोग्राम। कह रहा है कि यदि ये गोला किस वेग से चले, किस वेग से चले, 60 मीटर पर सेकेंड के वेग से चले, 60 मीटर पर सेकेंड के वेग से चले, तो इस तोप के पीछे हटने का वेग क्या होगा। तो आप बंदूक और गोली के गति, बंदूक और गोली के नियम में पढ़े होंगे कि जैसे ही किसी बंदूक से गोली निकलती है तो वो जिस संवेग से निकलती है उतना ही, मतलब जितना संवेग से आगे निकलती है और जितना बल से निकलती है उतना ही बल वो क्या करती है, पीछे की तरफ बंदूक पे लगाती है, जिससे बंदूक क्या होती है, पीछे की तरफ झटका देती है। तो सेम कंडीशन वही है यहाँ पे भी, जैसे ही तोप का गोला निकलेगा तो जिस संवेग से निकलेगा उतना ही संवेग इस तोप के तोपखाने पे देगा, ठीक ना। इस तो ये कितने वेग से पीछे हटेगा यही पूछ रहा है, ठीक। तो चलिए निकालते हैं। उसमें फार्मूला क्या था, उसमें फार्मूला क्या आया था आप लोगों का कि जो तो चलिए बंदूक और गोली की गति इसमें फार्मूला क्या आया था, तो जो आया था कि जो इस तोप का द्रव यानी जो बंदूक का द्रव्यमान जैसे माना m था उसमें, और वो भी वेग से पीछे हट रही थी, ठीक, भी वेग से पीछे हट रही थी, और उसमें से जो गोली निकल रही थी उसका द्रव्यमान m हो और वो u वेग से निकल रही थी, तो इसमें जो संबंध आया था क्या आया था, m भी बराबर एम यू, यानी जो तोप के पीछे हटने का संवेग होगा, पीछे हटेगा जिस वेग से, और जिस वेग से वो गोली आगे चल रही है, उन दोनों का संवेग आपस में क्या होता है, बराबर होता है, ठीक।
तो वह एम का वैल्यू दिया है कितना, डेढ़ सौ किलोग्राम। बी का वैल्यू कितना दिया है, नहीं दिया है, पूछ रहा है, इसके पीछे हटने का ही पूछ रहा है ना, यानी बी को ही पूछ रहा है। एम का मान कितना दिया है, डेढ़ किलोग्राम। और यू किस वेग से निकल रही है, ये साठ मीटर पर सेकेंड के वेग से निकल रही है। इसमें सारे वैल्यू पुट करेंगे, हम लोग का भी का मान निकल जाएगा, निकल जाएगा ना। चलिए रखते हैं, एम का मान कितना है, डेढ़ सौ, बी का मान पूछ रहा है, एम का मान कितना है, डेढ़, यू का मान कितना है, साठ। चलिए निकालते हैं, ये तो जाएगा उधर तो बट्टे में होगा, तो बी बराबर देखिए इससे इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, इसको कटाएंगे तो जीरो पॉइंट वन आएगा, अब इसमें गुणा करेंगे तो zero point six metre per second. ठीक, समझ में आया सबको? ये बट ये इधर गुणा में है तो ये इधर जाके क्या होगा, बटे में होगा। देखिए वन जीरो से एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, पंद्रह से इस पंद्रह को कटाएंगे तो देखिए पॉइंट में है तो ये पॉइंट में ही आएगा, पहले दशमलव आएगा, ठीक है। उसके बाद से दशमलव एक से छः में गुणा करेंगे तो क्या होगा, दशमलव छः। तो जो, जो इस तोप के पीछे हटने का जो वेग होगा वो कितना होगा, जीरो पॉइंट छः मीटर पर सेकेंड के वेग से क्या होगा, हटेगा। देखिए इसका द्रव्यमान ज़्यादा है ना इस तोप खाने, ए, तो, तो ये जो गोला है उसके तुलना में, तो देखिए उसमें बताया होगा बंदूक और गोली के कि जब बंदूक का द्रव्यमान अधिक होता है तो उसके पीछे हटने का जो, जो वेग है वो हमें कम महसूस होता है। किसके कारण, उसके द्रव्यमान के कारण। तो यहाँ पे द्रव्यमान ज़्यादा है तो देखिए इस गोली कितने साठ मीटर पर सेकेंड के वेग से चल रही है, लेकिन ये जो तोप है वो zero point six metre per second के वेग से क्या आ रहा है, पीछे हट रहा है। ठीक है, क्या हो रहा है, पीछे हट रहा है, यानी इसका एकदम सीधा एक बटा सौवां भाग क्या हो जा रहा है, इसका तोप का वेग हो जा रहा है। ठीक ना, तो इसलिए जो अगर जितने वेग से गोली आगे निकले यदि उतना झटका देने लगे, झटका तो देती है, अगर उतना वेग से पीछे हटने लगे बंदूक तो चलाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, तो जो उसका द्रव्यमान होता है अधिक होने के कारण जो वेग होता है वो कम महसूस होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, सोलहवां का ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, देखिए जल्दी। सोलहवां का जीरो पॉइंट सिक्स मीटर यानी option number C, option number जो सी है वो क्या है, सही है, जीरो पॉइंट छः मीटर पर सेकेंड। सबको समझ में आया इतना, नोट कर लीजिए। फिर चलते हैं सत्रहवें सवाल की तरफ। तो चलिए देखते हैं सत्रहवां सवाल।
सत्रहवां सवाल देखिए क्या कह रहा है कि तीन गुणे दस घात सात किलोग्राम सहित का एक पानी का जहाज जो कि प्रारंभ में विरामावस्था में है, पाँच गुणे दस घात चार न्यूटन के बल से बारह मीटर दूर खींचा जाता है। यदि पानी का प्रतिरोध नगण्य हो तो पानी के जहाज की गति क्या होगी? देखिए बहुत आसान सा सवाल है, पहले समझिए क्या क्या दिया है और क्या पूछ रहा है, उससे बहुत आसानी से हो जाएगी। देखिए दिया है पहले तो कि तीन गुणे दस घात सात किलोग्राम सहित, किलोग्राम यानी भार दिया है, एम का मान दिया है कितना, तीन गुणे दस का घात सात किलोग्राम। फिर कह रहा है कि जो प्रारंभ में विरामावस्था में है, विरामावस्था में है यानी उसका जो प्रारंभिक वेग है वो क्या है, शून्य है। पाँच गुणे दस घात चार न्यूटन के बल से, बल दिया है यानी एफ का मान दिया है कितना, चार गुणे दस घात, सॉरी पाँच गुणे दस घात चार न्यूटन का जो बल है, बल से इसको 12 मीटर दूर खींचा जाता है। जो दूरी है एस दिया है कितना, 12 मीटर दूर खींचा जाता है। तो पान, यदि पानी के प्रतिरोध नगण्य हो, जो उसका, जो उसमें पानी विरोध करेगा उसको आगे बढ़ने से, उसका मान शून्य मान रहा है यानी नगण्य हो, तो पानी के जहाज का वेग ज्ञात कीजिए। तो पानी के जहाज का वेग ज्ञात कीजिए। तो वेग के लिए वेग अगर होगा तो उसमें जरूर त्वरण उत्पन्न हुआ होगा। तो पहले हम लोग त्वरण ज्ञात कर लेते हैं। तो त्वरण ज्ञात करने का सबसे आसान तरीका है आप बल और द्रव्यमान को लीजिए, क्योंकि इनमें बल, द्रव्यमान और त्वरण में रिलेशन होता है। एफ बराबर एम इंटू ए। एफ का मान कितना है, पाँच गुणे दस घात चार, और एम का मान कितना है, तीन गुणे दस घात सात, और ए, ए का मान निकालेंगे तो ये तो बटा में होगा इसके आके ना, तो क्या हो जाएगा पाँच बटा तीन, ये ऊपर है दस घात चार, नीचे दस घात सात, सॉरी सात है ना। तब ए बराबर निकालेंगे तो ये पाँच बटा तीन होगा। अब ये जाएगा ऊपर तो क्या हो जाएगा, ऊपर जाता है तो घात क्या होती है, माइनस हो जाती है, और ऊपर पहले से कितना है चार, आधार बराबर है तो घातें क्या होंगी, जुड़ जाएंगी। तो ये प्लस है माइनस है घट के कितना हो जाएगा माइनस थ्री, यानी पाँच गुणे दस घात माइनस तीन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न होगा जब वो पानी, जो पानी वाली जहाज है उस पर इतना न्यूटन का बल लगाया जाएगा तो इतना त्वरण उत्पन्न होगा। इतना क्लियर है। अब कह रहा है कि पानी के जहाज का वेग क्या होगा, जब इतना बल लगा देंगे, वो विरामावस्था में थी, क्योंकि इतना मीटर दूर जाने के बाद, इतने त्वरण से इतना मीटर दूर जाने के बाद रुक जा रही है, तो उसका यानी जाने के बाद रुक जा रही है तो उसका वेग पूछ रहा है, यानी भी पूछ रहा है। तो गति के तीसरे नियम से we square बराबर क्या होता है, U square plus two A S से निकाल सकते हैं, क्योंकि इसमें यू ए एस का मान हम लोग को पता है, भी का मान पूछ रहा है तो इससे निकाल सकते हैं। तो चलिए निकालते हैं। तो क्या हो जाएगा, we square बराबर यू का मान जीरो दो, ए का मान कितना है? पाँच बटा तीन, और एस का मान कितना है? बारह, इतना है ना, सॉरी पाँच बटा तीन गुणे दस घात तीन है ना, पाँच बटा तीन गुणे दस घात माइनस तीन और गुणे एस का मान बारह। चलिए तो भी स्क्वायर बराबर निकालेंगे तो ये तो जीरो हो जाएगा। अब देखिए इसको कटा सकते हैं चार बार में, पाँच चौके पाँच दूना दस और दस चौके चालीस, कितना हो जाएगा चालीस और गुणे ये जो है दस घात माइनस तीन बचेगा। फिर इसको क्या लिख सकते हैं, देखिए इस चालीस को लिख सकते हैं चार गुणे दस, लिख सकते हैं ना चार गुणे दस, फिर ये दस घात माइनस तीन, तो भी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा ये चार, अब ये आधार बराबर है घातें जुटेंगी, यहाँ पे वन है यहाँ पे तीन है, जुटेंगी, ये प्लस है माइनस है, यानी घट के क्या हो जाएंगी माइनस दो। भी बराबर भी का मान निकाले ना कि भी स्क्वायर का, तो स्क्वायर को भी हटाएंगे तो इधर आके क्या लगाता है रूट लगाता है। देखिए रूट चार का वर्गमूल क्या होता है दो, और दस घात माइनस दो है तो इसका निकल जाएगा कितना, इसको दो बार लिख सकते हैं ना। देखिए सिंपल से समझिए, ऐसे रूट निकालते हैं यानी दो दो का जोड़ा निकालते हैं तो चार को लिख सकते हैं दो गुणे दो, इसको क्या लिख सकते हैं दस पावर माइनस वन गुणे दस पावर माइनस वन, ये आधार बराबर घातें जुट के माइनस टू हो जाएंगी, ये दो दूना के चार हो जाएगा। वर्गमूल का नियम है कि दो दो जोड़े बाहर निकलते हैं तो क्या हो जाएगा v बराबर दो गुणे दस घात माइनस एक मीटर पर सेकेंड, इतना दिया होगा, नहीं तो अगर इसको चेंज किया होगा तो कितना हो जाएगा दो गुणे दस घात, ये दस घात माइनस एक, ये नीचे लाएंगे तो ये दस हो जाएगा। अब ये दो बटा दस, अब इसको भाग करेंगे तो zero point two metre per second, इतना दिया होगा या तो आपको इतना दिया होगा, ठीक है। तो देखिए क्या दिया, क्या दिया है आंसर सत्रह का, सत्रह का zero point two metre per second, जो ऑप्शन नंबर ए है zero point two metre per second, वो क्या है हम लोग का करेक्ट, करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर ए जो है हम लोग का क्या है सही आंसर है। तो समझ में आया है सबको, समझ में आया है। देखिए द्रव्यमान दिया था, बल दिया था, और इससे हम लोग ए का मान निकाल लिए हैं, ए का मान निकाल लिए, यू भी दिया था, एस भी दिया था, ए का मान निकाल लिए। तो गति के तीसरे समीकरण से जो इनमें रिलेशंस हैं, ये we square बराबर U square plus two A S, हम लोग का भी पूछ ही रहा है। ये तीन वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं, दो तो दिया था, एक निकाल लिए, इसमें सीधे उन वैल्यू को पुट करके और जो पूछ रहा है उस उसका वैल्यू हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। तो समझ में आया है इतना, नोट कर लीजिए। फिर बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर अठारह। कौन सा प्रश्न नंबर अठारह को देखते हैं। देखिए क्या कर रहा है, सौ मीटर पर सेकेंड के वेग से चलती हुई एक पाँच ग्राम की गोली किसी लक्ष्य में प्रवेश कर, करने के 0.01 सेकेंड बाद रुक जाती है। लक्ष्य द्वारा आरोपित बल का मान ज्ञात कीजिए।
देखिए इसमें बंदूक का जिक्र नहीं किया है तो हम लोग बंदूक और गोली की गति पर नहीं जाएंगे, उस वाले फार्मूले पे नहीं जाएंगे। देखिए क्या कर रहा है और क्या पूछ रहा है, उसके अनुसार हम लोग फार्मूले लगाएंगे और जो वैल्यू पूछ रहा है उसको निकालेंगे। तो देखिए 100 मीटर पर सेकेंड के वेग से चलती हुई यू का मान दिया है, प्रारंभिक वेग दिया है कि वो किस गति से चल रही है। तो 100 मीटर पर सेकेंड के वेग से चलती हुई कोई गोली जिसका द्रव्यमान 5 किलोग्राम है, यानी एम का मान दिया है पाँच, सॉरी ग्राम है, 5 ग्राम है, तो इसको किलोग्राम में चेंज कर देंगे तो कितना हो जाएगा पाँच बट्टा एक हज़ार, यानी दशमलव बढ़ाएंगे तो एक जीरो बढ़ेगा, एक जीरो और बढ़ेगा, फिर एक जीरो और बढ़ेगा, उसके बाद से पाँच, कि क्या हो जाएगा ये किलोग्राम। ठीक, इतने ग्राम, इतने किलोग्राम की एक गोली है। करें अपने लक्ष्य में प्रवेश करने के बाद, जैसे अपने लक्ष्य में प्रवेश कर रही है, यानी मान लीजिए कोई तख्ता ही है लकड़ी का, उसमें ये प्रवेश कर रही है तो कुछ दूर जाएगी धंसती हुई, तो ये धंसने में इसका विरोध करेगा प्रतिरोधक बल, ठीक, इसमें तो उसी प्रतिरोधक बल का मान पूछ रहा है कि इतने सेकंड बाद रुक जाती है तो उस लक्ष्य, उस लक्ष्य द्वारा आरोपित बल का मान ज्ञात कीजिए। यानी इस जो वस्तु में ये गोली प्रवेश कर रही है तो उसको अंदर जाने से रोकेगी ना, तो उसी प्रतिरोधक बल को क्या करना है, इसको ज्ञात करना है। ठीक है, क्या करना है, ज्ञात करना है। और कितने समय बाद जाकर रुक जा रही है, तो 0.01 सेकेंड के बाद क्या हो जा रही है, रुक जा रही है। तो बल का मान पूछ रहा है, बल बराबर क्या होता है, एफ बराबर एम इंटू ए। फार्मूला याद है ना सबको। तो चलिए ए निकालते हैं, ए निकल जाएगा हम लोग से, जा के बाद क्या हो जा रही है, अंतिम वेग उसका शून्य हो जा रहा है, जाके रुक जा रही है ना। देखिए वी दिया है, यू दिया है, टी दिया है, तो ए निकालने के लिए गति का कौन सा समीकरण यूज करेंगे, कौन सा यूज करेंगे, पहला, क्योंकि पहले में सारे वैल्यू दी रहते हैं। तो क्या होता है पहला, यू बराबर वी बराबर u plus A T, V का मान कितना है जीरो, यू का मान कितना है सौ, प्लस ए का मान निकालना है और इसका मान है जीरो पॉइंट जीरो वन। चलिए इसको ले आएंगे इधर तो माइनस हो जाएगा, बराबर ए जीरो पॉइंट जीरो वन। अब इसको लेकर आएंगे तो ये भी बट्टा में होगा, तो ए बराबर कितना हो जाएगा माइनस सौ बटा में जीरो पॉइंट जीरो वन। अब इसको भाग करेंगे तो पहले दशमलव हटा लेते हैं, तो सौ से गुणा करेंगे तो ऊपर कितना हो जाएगा दस हजार हो जाएगा, दो जीरो बढ़ जाएंगे, अब ये एक हो जाएगा, कितना हो जाएगा एक, ओ क्या माइनस, तो ए बराबर कितना आया, ए बराबर फाइनली कितना आया, ए बराबर माइनस एक हजार दस हजार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, या इसको कर सकते हैं कितना दस घात कितने जीरो हैं चार, इतना मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इतने का क्या हो रहा है, त्वरण उत्पन्न हो रहा है। इतना कहिए या इतना कहिए, क्या हो रहा है, त्वरण उत्पन्न हो रहा है। और माइनस चिन्ह क्या दिखा रहा है, मंदन को, यानी जैसे जैसे गोली अंदर जा रही है उसका वेग धीरे धीरे क्या हो रहा है, कम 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 होते होते क्या जा रहा है, अंत में शून्य हो जा रहा है। तो जो माइनस है वो किसको दिखा रहा है, मंदन को। तब ए का मान निकल गया, एम का मान तो दिया ही है, तो निकालते हैं किसका मान, एफ का मान, जो उस पर वस्तु प्रतिरोधक बल लगा रही है उसका मान निकालते हैं। तो रखिए इसमें एम का मान कितना है, zero point zero zero five गुणे ए का मान माइनस दस का घात चार, ठीक। तो चलिए गुणा करेंगे तो minus zero point zero zero five गुणे, इसको यहीं पूरा वाला वैल्यू रखते हैं क्योंकि ये दशमलव काटा हटा देगा उसको जीरो, तो चार जीरो लगा देते हैं, क्या हो जाएगा माइनस तीन जीरो तो इन दशमलव को गायब कर देगा, एक जीरो बचेगा ना, यानी पचास, माइनस पचास न्यूटन का बल क्या करेगा, वो आरोपित करेगा। माइनस क्या दर्शा रहा है कि वो बल जो होगा, गोली इधर से जाके बल लगा रही है तो ये जो माइनस बल दिखा रहा है वो गोली को रोकेगा, अंदर जाने से क्या करेगा, रोकेगा। ये कौन सा है, प्रतिरोधक बल है, ठीक ना, विरोधी बल है जो उसको अंदर जाने से इतना बल लगा के वो अंदर जाने से गोली को क्या कर रहा है, रोक रहा है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर बी माइनस पचास न्यूटन, ऑप्शन नंबर बी जो क्या है हम लोग का करेक्ट आंसर है। माइनस पचास न्यूटन का क्या रहेगा, का, क्या लगेगा, आरोपित बल लगाएगा। आरोपित बल जो होगा, आरोपित बल का मान जो है माइनस पचास न्यूटन है, ठीक है। इतना न्यूटन से वो गोली को अंदर जाने से क्या करेगा, रोकेगा। समझ में आया है सबको? देखिए वैल्यू जो दिया है क्या पूछ रहा है उसको नोट करिए। देखिए किस फार्मूले से हम किस वैल्यू को निकाल के बल पूछ रहा है, बल का मान तो बल के लिए ए चाहिए, एम तो दिया था, ए चाहिए। ए निकालने के लिए हम लोगों को तीन वैल्यू दी थी, एम तो इसके लिए था, तीन वैल्यू एक्स्ट्रा थी, तो इससे हम लोग क्या किए, ए का मान निकाले और ए का मान इस वैल्यू इस फार्मूले में पुट किए और पुट करके बल का मान निकाल लिए। समझ में आया सबको? समझ में आया तो नोट करिए। फिर बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो चलिए देखते हैं अगला सवाल। सवाल नंबर क्या है, उन्नीस। सवाल नंबर क्या है, उन्नीस। देखिए क्या कर रहा है, चौबीस किलोग्राम प्रति घंटा, सॉरी ये चौबीस किलोग्राम नहीं किलोमीटर होना चाहिए, ठीक है। बहुत मिस प्रिंटिंग किया है ये बुक प्रिंट करने में, तो जो चौबीस किलोग्राम नहीं वो किलोमीटर होगा। चौबीस किलोमीटर प्रति घंटे, ये चाल दिया है ना, क्या दिया है, चाल, और वो भी यू का मान दिया है शुरू का ही, क्या चौबीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से कोई कार चल रही है जो ब्रेक लगने पर 10 मीटर पर रुक जाती है। ब्रेक लगाने पर 10 मीटर जाके क्या हो जा रही है, रुक जा रही है। एस का वैल्यू दिया है। ब्रेक लगाने की दिशा में कार की गति के विपरीत लगने वाला कुल प्रतिरोध बल ज्ञात कीजिए। मान लीजिए कोई कार जा रही है, ठीक है, ये कोई कार जा रही है, वो भी किस किस चाल से, तो 24 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है। और जैसे ब्रेक लगा रही है तो ये 10 मीटर जाने के बाद क्या हो जा रही है, रुक जा रही है। क्या हो जा रही है, रुक जा रही है। ठीक, क्या हो जा रही है, रुक जा रही है। तो जैसे ब्रेक ब्रेक लगाई गई है तो धीरे इसका मन, जिसका इसका थोड़ा होगा धीरे होते होते क्या होगा, अंतिम में जाके ये रुक जाएगा। तो इसको रोकने में रोकने में ब्रेक बल जो लगाए हैं वो इसका विरोध करेगा ना, वही ब्रेक ना इसका गति का विरोध करेगा आगे बढ़ने से। तो उसी बल का मान पूछ रहा है, उसी बल का मान पूछ रहा है। और बल का फार्मूला फिर वही आ गया, कौन सा, एफ बराबर एम इंटू ए। कौन सा आ गया, एम इंटू ए। तो सबसे पहले तुम लोग को ए निकालना होगा, और ए निकालने के लिए कौन कौन सी वैल्यू दी है, यू एस वी का मान दिया है। तो गति के तृतीय नियम अनुसार ई स्क्वायर बराबर U square plus two A S, ये वैल्यू दी है, ये वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो निकालते हैं, वी का मान जीरो, यू का मान कितना है, इसका लेते हैं किसमें, मीटर पर सेकेंड में। तो चेंज कर लेके क्या करते हैं, पाँच बटा अठारह से क्या करते हैं, गुणा करते हैं। चलिए इसको कटाइए, छोटा कर लेते हैं, छः से कटा कर छः चौके चौबीस, छत्री अठारह, कितना हो जाएगा, बीस बटा तीन मीटर पर सेकेंड। जो उसका वेग हो गया कितना, बीस बटा तीन मीटर पर सेकेंड वेग, बीस बटा तीन मीटर पर सेकेंड का वेग हो गया। प्लस इसका तो स्क्वायर तो स्क्वायर दो, ए का मान कितना है, ए का मान तो निकालना ही है दस, ए, एस का मान कितना है दस। चलिए इसको इधर लाते हैं, स्क्वायर है तो स्क्वायर का मतलब दो दो बार क्या होगा गुणा, तो बीस गुणे बीस बटा तीन गुणे तीन, ये इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। फिर देखिए इसका गुणा करने तो दस दूना बीस ए, एक बीस एक बीस कैंसिल हो जाएगा, तो ए का मान निकल के कितना आएगा, माइनस बीस बटा तीन तो लिखे नौ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। जो ए का मान निकल के आया वो कितना आ गया, माइनस बीस बटा नौ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, अब इसी का मान इसमें रख के और जो प्रतिरोधक बल लग रहा है उसका मान ज्ञात कर सकते हैं, जो इस कार को रोकने रोकने में क्या कर रहा है, मदद कर रहा है जो बल। ठीक, तो अब क्या करते हैं, यहाँ पे निकालते हैं बल का मान। तो एफ बराबर कितना हो जाएगा, एम का मान नहीं दिया है, ए का मान बीस बटा नौ, और जो माइनस चिन्ह है किसको दिखा रहा है, मंदन को। ठीक है, किसको दिखा रहा है, मंदन को। देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से एम को रहने दीजिए वैसे ही, इसको लिख सकते हैं क्या, बीस को दो गुणे दस बटा नौ लिख सकते हैं। अब देखिए इसको दो गुणे, पहले इसको ऐसे देखिए दो बटा नौ लिख लीजिए, और इसके बाद एम और गुणे दस लिख सकते हैं, कोई फर्क है इसमें नहीं ना। अब जो देखिए ये जो दस है, दस क्या होता है, गुरुत्वीय त्वरण जी, जो दस होता है, दस को मान लिए हम लोग जी, ठीक ना, ये क्या है, दस गुरुत्वीय त्वरण है, दस मीटर पर सेकेंड। जो गुरुत्वीय त्वरण होता है उसका मान कितना होता है, दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये जो दस है इसको मान लिए हम लोग क्या, जी, जी क्या है, गुरुत्वीय त्वरण, तो रखते हैं तो क्या हो जाएगा, दो बटा नौ एम जी, और एम जी क्या होता है, भार होता है, एम जी क्या होता है, भार होता है। तो जो बल निकल के आया, जो बल निकल के आया वो कितना आ गया, दो बटा नौ, और भार किसका होगा भाई, कार चल रही है ना, किसका होगा, कार का, तो दो बटा नौ गुणे कार का भार, क्या होगा, कार का भार। तो देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, जो बल निकल के आया, जो उसको रोकने में कार्य कर रहा है, वो कितना निकल के आया, कितना निकल के आया, दो बटा नौ गुणे कार का भार। ऑप्शन नंबर देखिए, ऑप्शन नंबर देखिए दो बटा नौ किसमें दिया है, ऑप्शन नंबर ए में दो बटा नौ कार के भार का दो बटा नौ, यानी दो बटा नौ का कार और दो बटा नौ का कार का भार, यानी वही कार का भार का दो बटा नौ का मतलब क्या होता है, गुणा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ए। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ए। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में मिलेंगे इसके अगले प्रश्नों के साथ।